जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कपिल शर्मा का नाम अक्सर किसी न किसी कंट्रोवर्सी में आता ही रहता है। अभी कुछ समय पहले Akshay कुमार और उनके बीच की भी कंट्रोवर्सी सामने आई थी, जिसमें कि आम को लेकर सवाल पूछने के बाद कपिल शर्मा को कहा गया था कि भाई उनके शो में उनके शो में Akshay कुमार अब किसी मूवी के प्रमोशन के लिए नहीं आएंगे। अब देखिए, Akshay कुमार की यदि हम बात करें तो उनकी पिछले साल से लेकर अभी तक सात आठ मूवीज़ रिलीज़ हो चुकी हैं और कोई भी मूवी ऐसी नहीं है जो कि बता रही हो कि नहीं ऑथेंटिकली हमने अच्छा प्रदर्शन किया है। हालिया मूवी रिलीज मूवी सेल्फी तो उनकी पिछले बारह तेरह सालों में सबसे घटिया मूवी गई है। इससे कम ओपनिंग किसी मूवी ने करी ही नहीं, मतलब उनकी फ्लॉप से फ्लॉप मूवी भी सात आठ करोड़ रुपए तो पहले दिन कमा ही लेती थी और सेल्फी उस चीज़ को करने में नाकाम रही। ऐसे में एक मूवी को बनाने में कई सारे लोगों के पैसे लगते हैं, उन सभी लोगों की मेहनत लगती है और ऐसे में जब कोई बड़ा एक्टर मोटी फीस लेने के बावजूद भी मूवी से डिलीवर ना कर पाए तो कहीं ना कहीं सवालिया निशान तो लगते ही हैं। अब सेल्फी की अगर हम बात करें तो बनने के बाद मूवी के प्रमोशन में किसी भी तरह की कोई कोर कसर छोड़ी नहीं गई। लेकिन अब एक थिएटर ओनर का गुस्सा फटा है Akshay कुमार के ऊपर और साफ तौर पर वो बोल रहे हैं कि भाई कपिल शर्मा के चक्कर में ये मूवी फ्लॉप हुई। उनका तो ये तक कहना है कि भाई जब we met अगर आज की डेट में रिलीज कर दी जाएगी ना तो वो सेल्फी से ज़्यादा कमा लेगी। लेकिन कपिल शर्मा को लेकर उन्होंने क्या कुछ कहा है ये ज़रा जान लेते हैं। बॉलीवुड के खिलाड़ी यानी कि अभिनेता Akshay कुमार की फिल्म selfiee box office पर खास कमाल दिखा नहीं पाई। इन दिनों अपने करियर के मुश्किल भरे दौर से गुजर रहे Akshay कुमार लगातार उनकी फिल्में फ्लॉप ही हो रही हैं। इस बार Akshay ने अपनी पांचवी फिल्म फ्लॉप सेल्फी दी। इससे पहले Akshay की रक्षाबंधन, सम्राट पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, राम सेतु बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हो ही चुकी थी। लगातार फ्लॉप फिल्म देने पर गेटी गैलेक्सी के मालिक मनोज देसाई ने Akshay कुमार पर अपना गुस्सा जाहिर किया और इसके लिए उन्होंने कपिल शर्मा को जिम्मेदार भी ठहराया है। अब देखिए, जब भी Akshay की कोई फिल्म रिलीज होती है तो वो उसका प्रमोशन करने कपिल शर्मा के शो पर पहुंच जाते हैं। इसके अलावा भी कई बार Akshay the Kapil Sharma show में देखे जा चुके हैं। लेकिन इस पर मनोज देसाई ने अभिनेता की लगातार फ्लॉप हो रही फिल्मों का जिम्मेदार भी कपिल को ही बताया। मनोज ने द कपिल शर्मा शो में Akshay के लगातार जाने पर आलोचना करी और अब सोशल मीडिया पर उनका ये वीडियो तेजी से वायरल भी हो रहा है। मनोज वीडियो में कहते हुए सुनाई पड़ते हैं कि आप क्या घड़ी घड़ी उधर जाकर बैठ जाते हो, आपका क्या कुछ इसमें इन्वेस्टमेंट वगैरह है क्या, आपको मिलता क्या? वो तो सलमान खान का शो है, आप क्यों जाते हैं कपिल के शो पे इतने बार? मेरे दोस्तों, मेरी जनता ने कितना बोला है कि Akshay कुमार वहां पर घड़ी घड़ी क्यों जाता है, क्या उनको शोभा देता है? अब मैं आपको पूछता हूं Akshay जी, क्या आपको ये वाकई में शोभा देता है? मनोज देसाई यही नहीं रुके, उन्होंने कपिल शर्मा की भी आलोचना करी। उन्होंने कहा कि कपिल ने मुझे भी अपने शो में तीन बार आमंत्रित किया, लेकिन मैं गया नहीं। वो कभी तुम्हारी तारीफ करता है और कभी तुम्हारा कचरा कर देता है, क्या ये आपको शोभा देता है? आपको हुआ क्या है? आप तो पहले ऐसी फिल्में देते थे जिससे दुनिया की हवा टाइट हो जाती थी, लेकिन आज की डेट में ऐसा लगता है आपकी खुद की हवा टाइट हुई पड़ी। बता देंगे Akshay कुमार की सेल्फी 24 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। रिलीज के पहले दिन ही बॉक्स ऑफिस पर फिल्म फ्लॉप हो गई। करीब डेढ़ सौ करोड़ रुपए के बजट में बनी सेल्फी ने ओपनिंग डे पर महज सवा दो करोड़ या ढाई करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था।
फिल्म में Akshay कुमार के अलावा इमरान हाशमी, नुसरत भरूचा, राहुल देव जैसे कैरेक्टर्स थे और मूवी काफ़ी मतलब जैम पैक्ड थी सितारों के बाद में, लेकिन उसके बावजूद भी ये मूवी मतलब उतना अच्छा प्रदर्शन कर नहीं पाई। ऐसे में जितने लोगों के इस पर पैसे लगे हुए हैं वो लोग तो कहीं ना कहीं सवाल करेंगे ही कि भाई आखिर क्या हो रहा है ये कि यार मूवीज़ चल नहीं रही हैं और एक्टर्स इसकी जिम्मेदारी लेने के लिए भी तैयार नहीं है। कपिल शर्मा के शो से वैसे भी काफ़ी सारी कंट्रोवर्शियल चीज़ें आज की डेट में जुड़ चुकी हैं। ऐसे में एक्टर्स वहाँ पर अपनी मूवी प्रमोशन करने के लिए ज़रूर जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऑडियंस के नेगेटिव बुक में उनका नाम नोट हो जाता है। आपका क्या कहना है इस बारे में comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।